Hi guys, welcome back. आज मैं आपके साथ चार ऐसे स्टॉक शेयर करूंगा जो टेक्निकली इस समय काफ़ी बुलिश हैं, फंडामेंटली बेहद स्ट्रॉन्ग है, करंट मार्केट प्राइस पर invest करने का एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है और यहाँ से एक अच्छा खासा रिटर्न आ सकता है। लेकिन मेरा इस वीडियो को बनाने का पर्पस आपको टेक्निकल सिखाना है, आपको बिजनेस और फंडामेंटल को कंबाइन करके, टेक्निकल को कंबाइन करके किसी स्टॉक को कैसे बाय करते हैं ये बताना है। किसी भी तरीके से बाय और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, मेरे वीडियो से आपको सिर्फ सीखना है। सबसे पहला स्टॉक है स्नोमैन लॉजिस्टिक। स्नोमैन लॉजिस्टिक को मैंने अपने चैनल पे छः महीना पहले डिस्कस किया था और डिटेल में मैंने एक्सप्लेन किया था कि मैं क्यों बाई कर रहा हूँ, इसका रीज़न क्या है, फंडामेंटल कैसा है, टेक्निकल कैसा है, टारगेट कैसा है, कंप्लीट एनालिसिस मैंने की थी। और उस समय ये जो स्टॉक था फोर्टी फोर रुपीज़ के ऊपर ट्रेड कर रहा था, आप देखें, और आज स्नोमैन सिक्सटी सेवन के ऊपर ट्रेड कर रहा है। हालांकि एक बहुत बड़ा जंप आ चुका है, लेकिन अभी भी टेक्निकल की बात करें तो टेक्निकली ये इस समय काफ़ी बुलिश है। अब कैसे टेक्निकली बुलिश है ये चीज़ को समझना ज़रूरी है, ना कि दौड़ कर कि मनीष ने बोला है तो मैं स्टॉक को बाई करूं, ये पर्पस नहीं है। तो आप देखो कि इस समय ये जो स्टॉक है एक रेसिस्टेंस पे खड़ा है। रेसिस्टेंस का मतलब क्या होता है कि एक पॉइंट को स्टॉक बार बार हिट करे, जैसे यहाँ पे एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच, छः, तो बार बार अगर एक पॉइंट हिट होता है ना तो कमज़ोर हो जाता है और रेसिस्टेंस रह नहीं जाता। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक बेहतरीन चार्ट पैटर्न बना है, ये पूरा हैंडल था, ये पूरा का पूरा आप इसको कप बोलो, अगेन यहाँ पे एक पूरा राउंडिंग बॉटम बना था, या ये जो है ना एक डब्लू पैटर्न भी है। नाम कुछ भी दे दो, समझना है कि ये एक बुलिश चार्ट पैटर्न है जो ये बता रहा है कि निचले लेवल पे ऑपरेटर बार बार एक्युमुलेट कर रहा है, निचले लेवल पे स्टॉक को लाकर बाई किया जा रहा है। तो अब यहाँ पे जो इसका टारगेट निकल कर आ रहा है, अगर मैं इसको डब्लू पैटर्न बोलूँ तो जो इसका टारगेट निकल के आ रहा है ना, तो क्या ये पूरा डेप्थ है, इसको लेना है तो मैं एक बार इसको मेजर करता हूँ। जो ये पूरा डेप्थ है तो ये मैंने उठाया यहाँ और ये है इसका पूरा डेप्थ। तो यहाँ से ये इसका टारगेट निकल के आ रहा है, कितना है, हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट निकल के आ रहा है। करंट मार्केट प्राइस से ये फिफ्टी नाइन परसेंट अधिक है। अब सवाल आएगा कि कितना समय लगेगा, तो मैं बार बार बोलता हूँ कि अगर ऑपरेटर का काम हो गया ना, निचले लेवल पे उसने एक्युमुलेट कर लिया तो उसको भी पैसे बनाने हैं, तो मुझे नहीं लगता कि एक से डेढ़ साल, मैक्सिमम वन ईयर लगेंगे यहाँ पे ये टारगेट अचीव होने में, क्योंकि ये जो स्टॉक है एक लंबे समय से, अगर आप देखोगे ना तो एक लंबे समय से एक रेंज में चल रहा था और आज यहाँ पे इस रेंज से ये निकला है। दूसरा स्टॉक है इंडस टावर। इंडस टावर को मैंने बार बार अपने चैनल पे डिस्कस किया है, तीन दिन पहले ही बनाया था, तीन महीना पहले भी बनाया था और इस स्टॉक को मैंने ग्यारह महीना पहले भी बनाया था। उस समय ये वन थर्टी सेवन के ऊपर ट्रेड कर रहा था और वन थर्टी सेवन से ये दो सौ सोलह के ऊपर आ चुका है एक साल में।
इसलिए मैं बोलता हूँ कि स्टॉक नीचे आता है, इसका मतलब स्टॉक ख़राब नहीं है। ये मार्केट है ना, बहुत दयालु है, वो सबको मौका देता है कि अच्छे स्टॉक को सस्ते में बाई करो। जो समझता है मार्केट के इस बिहेवियर को, जो लोग समझते हैं वो लोग बाई करते हैं, जो नहीं समझते हैं, जो ऑपरेटर के हाथ की कठपुतली बनते हैं, वो पैसे यहाँ पे लूज करते हैं। अब बात करें इंडस टावर में इस समय हो क्या रहा है, तो ये डेली टाइम फ्रेम का चार्ट पैटर्न है। मैं अपने चार्ट एनालिसिस के लिए डेली टाइम फ्रेम को देखता हूँ, तो यहाँ पे ये फॉलिंग वेज कंफर्मेशन था। फॉलिंग वेज के जो मेरा कंसेप्ट है, मैं एक बार फिर से बता दूं, स्टॉक डाउन ट्रेंड में था। डाउन ट्रेंड कब तक रहेगा ये हम देखते हैं फॉलिंग वेज से। तो यहाँ से ये हुआ फॉलिंग वेज का कंफर्मेशन यहाँ पे, और मल्टीपल चार्ट पैटर्न्स यहाँ पे बन रहे हैं। तो फिलहाल इस स्टॉक को लेकर जो मेरा टारगेट है ये है, पहला टारगेट है 324 का, क्योंकि यहाँ पे रेसिस्टेंस है और ये जो डाउन ट्रेंड था कंप्लीट हो चुका है, एक्युमुलेशन हो चुका है, तो इसमें सिर्फ अब अप ट्रेंड बचा है। और अप ट्रेंड में इसका पहला टारगेट कितना ऊपर है, तो ये है 46%। और ये जो टारगेट है 46% आने में मुझे नहीं लगता कि मैक्सिमम वन ईयर लगेगा, क्योंकि यहाँ पे राउंडिंग बॉटम ने अपनी 50 टू 60% की जर्नी कंप्लीट कर ली है। मैं फॉलिंग वेज को डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, बहुत सारे वीडियोज़ हैं, आप वहाँ से आप देखना। तो ये जो टारगेट है मेरे हिसाब से जल्दी अचीव होने वाला है और इसको जस्टिफाई कर रहा है इसका फंडामेंटल। तो मैं अपनी पोजीशन को यहाँ पे इंटैक्ट रखा हूँ, लेकिन आप यहाँ पे अपने पोजीशन बाई सेल से पहले एनालिसिस करेंगे। अगला स्टॉक है गुजरात गैस। इसको भी मैंने अपने चैनल पे डिस्कस किया था। कब? तेरह दिसंबर को मैंने इसको डिस्कस किया था, उस समय 436 था, अभी ये 506 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। लेकिन हालांकि अगेन यहाँ पे भी एक रैली आ चुकी है, लेकिन अगर देखोगे तो यहाँ पे भी एक बेहद खूबसूरत सा चार्ट पैटर्न बन रहा है। और ये अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पे ये जो एक बार मैं ब्रश उठाऊँ, ये देखना यहाँ पे ये लेफ्ट शोल्डर बना, ये पूरा का पूरा यहाँ पे निचले लेवल पर रिकवरी है, एक राउंडिंग बॉटम है या हेड है। तो अगला जो टारगेट है मेरा इस स्टॉक को लेकर 580 का है, लेकिन अगर ये पूरा चार्ट बनता है तो इसका एक और टारगेट निकल के आएगा, और वो टारगेट इसका जो निकल के आ रहा है ये आ रहा है 749 का, जो ऑलमोस्ट इसका लाइफ टाइम हाई है। और करंट मार्केट प्राइस से देखें तो ये लगभग 55% अपसाइड है। और अगेन कितना समय लगेगा, तो ये जो टारगेट है ना, जो पहला टारगेट ये है 580 का, इसमें देखो यहाँ पे ना पूरी की पूरी ये रिकवरी हो चुकी है, कंसोलिडेशन फेज ओवर हो चुका है। तो जब भी राउंडिंग बॉटम फाइनल स्टेज में होता है तो बड़े बड़े कैंडल्स बनना शुरू हो जाते हैं। तो आप खुद देखो यहाँ से पूरा का पूरा एक अपट्रेंड है। तो ये जो टारगेट है ना, मुझे नहीं लगता कि इसमें दो से तीन महीने लगेंगे। और ये पूरा टारगेट, क्योंकि एक बार ये अब रेसिस्टेंस पे आएगा, ब्रेकआउट देगा, रिटेस्ट करेगा, तो ये भी अगेन मुझे मैक्सिमम वन ईयर लगने चाहिए, जहाँ तक मेरा चार्ट का एक्सपीरियंस है, क्योंकि यहाँ पे अगेन ये पूरा का पूरा राउंडिंग बॉटम बन रहा है। एक साल में 50% आता है तो बेहतरीन गेन है। अगला जो स्टॉक है एसीसी लिमिटेड। एसीसी को लेकर मैं काफ़ी बुलिश हूँ और मेरी यहाँ पे पोजीशन है और मैंने इसके ऊपर काफ़ी वीडियोज़ बनाए हैं। आप जाकर, मैंने इसको पाँच महीने पहले भी डिस्कस किया था कि मैं क्यों बाई कर रहा हूँ, तो आप जाकर देखना। मैं कंटेंट क्रिएटर नहीं हूँ तो मेरे एक स्टॉक पे ना बार बार वीडियोज़ आते हैं।
क्योंकि मुझे जो स्टॉक अच्छा लगता है मैं उसी को बाई करता हूँ। मैं सस्ता में बाई करता हूँ। मेरी स्ट्रेटजी होती है बॉटम में बाई करो। मेरे लिए बहुत आसान है कि जो स्टॉक 200 गुना 300 गुना हो चुका है, जो बड़े अप ट्रेंड में है, वहाँ पे आकर ये बोलना कि स्टॉक ऊपर जाएगा, यहाँ पे बाई करो, तो ये मेरा यहाँ पे टिप्स देने का मतलब नहीं है। मेरा मतलब ये है कि आपको सिखाना। तो इस स्टॉक को मैंने यहाँ पे कहीं बाई किया था, 1700 के आसपास मैंने बाई किया था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे ना तो एक अच्छा चार्ट पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। अब देखो यहाँ पे फिलहाल क्या हो रहा है मैं वो बता रहा हूँ। यहाँ पे एक जो चार्ट पैटर्न बना है ये देखना, ये पूरा का पूरा कप, ये बना हैंडल, ये हुआ ब्रेकआउट, ये हुआ रीटेस्टिंग और ये अगेन अप ट्रेंड, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो इसका फर्स्ट टारगेट निकल के आएगा ना, ये आएगा, ये कितना का है, 2700 का है। और जब एक बार ये पूरा चार्ट पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा तो ये इसका जो फाइनल टारगेट होगा ये होगा, ये ये कितना का है, 3900 का। तो अब आ, सवाल आएगा ना कि मनीष भाई टारगेट तो अभी आ, ये चार्ट पैटर्न पूरा बना ही नहीं है और आपने बना दिया। तो मैं हमेशा फंडामेंटल को लेकर चलता हूँ। चार्ट पैटर्न अगर अच्छा भी बने ना, फिर भी मैं जब तक फंडामेंटल से कन्विक्शन नहीं मिलता है बाई नहीं करता हूँ। ऐसे बहुत सारे स्टॉक होते हैं जो बदतर हालत में है, फाइनेंशियल बहुत बेकार है, लेकिन ऊपर जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम उनको बाई करें, हमें फंडामेंटल को पहले देखना है। फंडामेंटल से अगर कन्विक्शन मिलता है, वहाँ से कंफर्मेशन मिलता है, फिर टेक्निकल को देखना है और डिफरेंट डिफरेंट चार्ट पैटर्न का यूज़ करके जैसे मैं करता हूँ, स्टॉक को बाय करना है, होल्ड करना है जब तक आपका टारगेट अचीव ना हो। और एक चीज़ और, आपका टारगेट अचीव होने के बाद भी स्टॉक ऊपर जाएगा, आप सारा पैसा आप ही नहीं रख रखोगे। तो जहाँ पे टारगेट आए वहाँ पे एग्जिट करना है। यही तरीका है अब काम करने का। हाँ, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि यूट्यूब मुझे प्रमोट करे और मेरी रीच बढ़े। आपके सपोर्ट की जरूरत है। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care.